नमस्कार दोश्तों बात करेंगे इंसेंट इंडियन से महाभीर स्वामी ने जैन धर्में कौन सा ब्रत को जोरा था तो इसका उत्तर होगा महाभीर स्वामी ने जैन धर्में पांसमा ब्रत ब्रह्म चडिये को जोरा था जैन धर में सेवर क्या है तो जैन धर में जो सेवर है वह तिरत्नों का पालन करने का परिणाम होता है उसे सेवर कहते हैं जैन धर में वस्त धारन के समर्थक कौन थे तो जैन धर में वस्त धारन के समर्थक पार्शोना थे और महाविर स्वामी जो थे वो वस्त त्याक का पुर्णता समर्थक थे यानि कि वे दिगंबर को जादा मानता दिया था क्या जैन धर्म में इस्वर की मानता थी नहीं जैन धर्म में कितने तिर्थंकर हुए थे जैन धर्म में जो है कुल 24 तिर्थंकर हुए थे जैन धर्म का मूलाधार क्या था तो जैन धर्म का जो मूलाधार था वह स्यादवाद था जैन धर्म के अंतिम संस्थापक कौन थे तो महाविर स्वामी जो थे वह जैन धर्म के अंतिम संस्थापक थे महामीर स्वामी का जन्म कहां हुआ था और कब हुआ था तो महामीर स्वामी का जन्म है वह कुंडर ग्राम में हुआ था वैसाली में 540 इस्वी पूर्व महामीर स्वामी को ज्यान की प्राप्ति कहां पर हुई थी इसका अंसर होगा कि स्वामी जी का जो है ज्यान की प्राप्ति जृंभीक ग्राम के समीप हूई थी महामिर्षवामी का मिर्ट्व कब और कहां पर हूई थी इनकी मिर्ट्व जुय पाबापुरी राजगीरी में वह उई 468 इस्वी पूर। जैन धर्म का महत्वपुर्ण ग्रंथ कौन सा है तो कल्प सुत्र जैन धर्म का महत्वपुर्ण ग्रंथ है बंसदिस क्या है तो बंसदिस जो है वह जैन मठ है अगला है प्रथम जैन संगीती कब कहां और किसके सासन काल में हुई थी प्रथम जैन संगिती जो है 322 से 298 इस्विप्रमें हुई थी अस्थान था पाटली पूत्र इसके अध्यक्स थे अस्थूल भद्र और चंदगुप्त मौरे का जो है शासन था इसमें 12 अंगो का प्रनेन किया गया था इसमें स्वेतामबर एवं दिगामबर जैन धर्म दो भागों में बट गया था स्वेतामबर एवं दिगामबर द्वीतिये जैन संगिती कहां पर हुई थी और कब तो द्वीतिये जैन संगिती जो है वह बल्लभी में जो कि गुजरात में है 512 इस्वि में हुई थी इसके पर्म ग्रंथों का जो है लीपी करन करना महाबीर ने अपना उपदेश इस भासा में दिया तो महाबीर जो थे वे अपना उपदेश प्राकिर्टिक भासा में अधिकतर दिये थे इसे अर्ध मागदी भासा भी कहा जाता है महाबीर ने अपने सिस्यों को कितने भागों में विभाजित किया था तो महाबीर स्वामी अपने सिस्यों को ग्यारा गंधरों में विभाजित किया था जैन धर्म के त्री रत्न क्या है तो जैन धर्म में जो है त्री रत्न सम्यक दर्शन, सम्यक ज्यान और सम्यक आच्रन है जैन धर्म में पंच महावरत क्या है तो जैन धर्म में जो पंच महावरत है वह अहिंसा, सत्य वचन, असत्य, अपरिग्र, एवं ब्रहमचाड़ी है था जैन धर्म को मानने वाले राजा कौन-कौन से हुए तो इसमें जो है उदेयन वंद राजा चंद्रुप्त मौडिये कलिंग नरेश खाडवेर राष्टकूर राजा अमोगर्ज चंदेल सासक ये प्रमुख हुए खजराहों में जैन मंदिर का निर्मान चंदेल सासको ने किया था मत्रा कला का संबंध किसी से है तो मत्रा कला का संबंध जो है वह जैन धर्म से है तो ये था जैन धर्म से संबंधित प्रश्णों का उत्तर जो की बहुत ही महत्पूर्ण है धैन्यवाद